नमस्कार स्टुडेंट्स मैं नीड़य जगनी हुत्री आपके सामने लेकर आया हूं हमारे रसायन विज्ञान का पहला चैप्टर ठोस प्रावस्था तो ठोस प्रावस्था को समझने से पहले या ठोस अवस्था को समझने से पहले हम सभी ये देखें कि अभी हमने इसके बा तो हम इसके बारे में कितना जानते हैं तो ठोस आपको मालम है कि पदार्थ की एक अवस्था है और पदार्थ की इसके लावा और भी अवस्थाएं हैं जिनमें मुख्य अवस्था हैं आपको मालम है ठोस द्रव और गैस और इन्हीं अवस्थाओं के बीच अंतर क्या होता है यह भी हमें पता है तो हमें अभी पढ़ना है ठोस अवस्था या ठोस प्रावस्था तो हम जो है वो द्रव और गैस के बारे में ना बात करके हम सीधे ठोस पर आते हैं और जब हम ठोस के गुणों को समझेंगे तब मैं आपको द्रव और गैस तथा ठोस के साथ उनके अंतरों को describe करते जाओंगा तो हम सबसे पहले देखें कि ठोस प्रावस्था में यह जो ठोस है यह क्या है हम सभी को मालूम है कि ठोस क्या होता है हमने छोटी classes में definitions पढ़ी हुई है कि ठोस क्या है लेकिन अब जब आप class 12 में आते हो तो class 12 में या बड़ी classes में या higher classes में ठोस की वो जो हमने छोटी classes में परिभास आए पढ़ी है वो हमें नहीं describe करनी है तो हम फिर ऐसी कौन सी definition है जो कि बताएं या समझें जिससे हमारा standard जो है वो बढ़ जाए तो आईए हम सब से पहले ठोस के वारे में बात कर लेते हैं तो भई ठोस जो है वो द्रव की एक अवस्था है और द्रव की ऐसी अवस्था है जिसमें जो अवी-वी कन है है न जिसमें जो अभी-अभी कण है अब ये जो मैंना word बोला है अभी-अभी कण तो ये अभी-अभी कण से क्या मतलब है अभी-अभी कण मतलब क्या तो ज़रा देख लेते हैं कि भाई ये जो ठोस में जो अभी-अभी कण है ये कौन से कणों की बात यहाँ पर की जा रही है तो ये जो अभी-अभी कण है वो हो सकते है अनू परमानू एवं आयन गरेक्ट है ये अभी-अभी कण क्या हो सकते है अनू, परमानू, एवं आयन तो जो ठोस है वो दरह की ऐसी अवस्ता है जिसमें अभी-अभी कण जो है वो प्रबल अंतरा अणुक बल के द्वारा एक निश्चताकृती में या एक जालक में संवरत संकुलित होते हैं अब मैंने एक और नए वर्ड का यूज किया है संवरत संकुलित है ना अब संवरत संकुलित का क्या मतलब होता है बड़ा टफ सा वर्ड समझ में आ रहा है तो संवरत संकुलित वर्ड के लिए अपन इंगलिस में अपने पढ़ा हुआ है closely packed यानि कि बहुत पास-पास जमा हुआ होना तो यही मतलब होता है संवरत संकुलित का ठीक है तो जो ठोस में जो अभी-भी कन है यानि कि जो अनुपरमाणुवम आयन है वो एक जालक के अंदर एक निस्चित संवरचना के अंदर प्रबल अंतरा अणुख बलों के द्वारा बंधे रहते हैं कैसे बंधे रहते हैं यह संवरत संकुलित होते हैं मतलब कि बहुत पास-पास होते हैं इनके बीच में जो बल लगा हुआ है वो इनको बांधे रखता है बिलकुल पास-पास में और उन्हें बिखरने नहीं देता है या उन्हें टूटने नहीं देता है जिसके कारण ये क्या कहलाते है ठोस कहलाते है ठीक है ठीक है ठोस हमें पता है तो ये हुआ ठोस कि आपको भी 12 के अकॉर्डिंग है दी हम ठोस को समझें क्या? अब हम आते हैं ठोस की कुछ विसेष्टाइं देख ले हमने पढ़ी हुई है लेकिन फिर वही बात आजाती है कि हमें higher level के according कैसे ठोस को समझना या समझाना चाहिए तो आज आते हम कुछ विसेष्टाइं देख लेते हैं तो विसेष्टाओं में पहली विसेष्टा तो यह है कि जो ठोस होते हैं उनके जो आकार है जो आक्रती है वो कैसी होती है आपको भी मालूम है कि ठोसों के जो आकार है और जो आक्रती है वो कैसी होती है निस्चित होती है करेक्ट है भई निस्चित होती है पता है हमें क्योंकि निस्चित होती है मतलब हम कैसे समझ सकते हैं कि मैंने कोई एक पत्थर लिया है यदि मैं उसको यहां अपने हाथ में पकड़ा हूँ तो जो पत्थर है, उसका जो सेफ है वो गोल हो या किसी भी शेप में हो वो उसका जो सेफ है वो जहाफ कभी चेंज नहीं होता कब तक चेंज नहीं होता bisa scientific जब तक बल लगाकर उसके अणुओं के मद्ध जो बल है जिसके कान वो जुड़े हुए है उसको तो नहीं देते हैं तब तक वो अपनी निच्चे ताकरदी को नहीं छोड़ता है तो ये पहला गुण हुआ इसका अब इसके बाद जो दूसरा गुण है वो क्या है कि अभी अभी कन अभी अभी कन कैसे होते हैं अभी अभी कन बहुत पास या कहना चाहिए जम्मे हुए रहते हैं कि हम उपस्थित रहते हैं उपस्थित रहते हैं या कहना चाहिए जम्मे हुए रहते हैं सिंपल कोई वर्डम यूज कर सकते हैं जो हमारी डेफिनिशन को वहाँ पर कंप्लीट करें सही करें अब इसके बाद थर्ड जो प्रॉपर्टी आती है एक ठोस की वो यह है कि भाई जो ठोस है उसका घनत्व जो है वो द्रवों और गैसों से कैसा होता है अधिक होता है इस घनत्व के कारण ही जो ठोसों का भार है वो द्रव या गैस की उतनी ही मात्रा से अधिक होता है तो क्या कहेंगे हम कि घनत्व जो है ठोसों का द्रव एवां गैस से अधिक यह तीसरा गुर्ण हो गया फिर चौथा गुर्ण देख लेते हैं वही यह जो ठोस होते है इसमें विसरन की क्रिया नहीं होती है अब आप कहेंगे सर विसरन क्या होता है यह कुछ वर्ड्स ऐसे हैं जो हमने पढ़े हुए है लेकिन कभी ध्यान नहीं दिया इसमें अब भी विसरन का गो होता है मतलब क्या विसरन मतलब है ना क्या समझें हम कि क्या है विसरन तो विसरन का मतलब होता है अगल जाना है ना, पैल है अब बहुत मैंने एक पत्थर लिया अब यह से मैंने पकड़ा हुआ, उसको पखड़ा हुआ है तो क्या बहुत पत्थर जुए जो अलग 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 दिसाओं में फेल जाएगा क्या बिल्कुल भी फेललेगा वो जिस अवस्था में है उसी अवस्था में रहेगा वो फैलेगा नहीं लेकिन यदि अपन बात करते हैं द्रव की तो द्रव जो है उसमें विसरन का गुण है द्रव जो है वो फैल जाता है लेकिन थोड़ा सा कम होता है लेकिन यदि हम बात करते हैं गैस की तो गैसों में जो है ये विसरन का गुण बहुत प्रबलता से मौझूध होता है क्योंकि आपको इन वालों में यदि हम कोई अगरबत्ती ले ले लें अगरबत्ती को जो हम जलाते हैं तो उसकी जो खुश्बू है वो बहुत ही जल्दी पूरे कमरे में पूरे एंवायरमेंट में जो है वो फैल जाती है या हम डेली लाइफ में परफ्यूम बगएरा का यूज़ करते हैं तो ये जो गोण है फैल जाने का ये कहलाता है विसरन का गोण ठीक है अब इसके बाद अपन आते हैं कि भाई ठोस है तो क्या ठोस को हम पिगला कर द्रव अवस्था में कनवर्ट कर सकते हैं क्या बिल्कुल कर सकते हैं क्या होता है कि जो कुछ द्रव जो होते है वह नहीं यदि हम बहुत उच्च ताप पर गर्म करते हैं तो वो जो है पिगलने लगते हैं ठीक है ना अब पिगलने लगते हैं तो पिघलने के लिए एक ताप होता है, कोई भी वस्तुले हम, यदि वो पिघलती है, तो जिस ताप पर पिघलती है, उसे हम कहते हैं भई गलनांग, क्या कहते हैं, गलनांग, आप लोगों को पता ही है, लेकिन एक जो गलनांग हम सभी को मालूम है, लेकिन एक जो मेन जो च तो जब भी कोई ठोस अपनी ठोस अवस्था से एक निश्चित ताब पर यह ताब बढ़ाई भाते जा रहे हैं हम तो द्रह ववस्था में कंवर्ट हो रहा है तो वह ताप prevs Once start कर देता है तो मु क्या कह रहा है गलनांक बिंदू है अब भाई मैंने कोई ठोस लिया, अब मैं उसे गर्म कर रहा हूं दीरी-दीर, 50 degrees Celsius हो गया, 100 degrees Celsius हो गया, 1500 degrees Celsius हो गया, 150 हो गया, 200 हो गया, 200 हो गया, 300 हो गया, लेकिन 301 degrees Celsius जब temperature होता है, तो वो जो ठोस है, वो अचानक से क्या होता है, उसकी इस्थिती में बदलाव हमें देखन मिलने लगता है, मतलब वो पिखलना स्टार्ट कर देता है तो ये जो 301 डिगरी सेल्सियस का जो टेंप्रेचर है जिस पर जो ठोस था वो पिखलना स्टार्ट कर गया इसी को कहते हैं हम गलनांक बिंदू समझ गया होंगे आप आंगे बढ़ते हैं हम हम बात कर रहे थे भई ठोस की अब हमने पदार्थ के अवस्थाय पढ़ी है छोटी क्लासेज में अब ठोस की अवस्थाय भी होती होंगी कुछ तो ठोस की अवस्थाय क्या होती है इसके बारे में थोड़ा सा डिसकस कर लेते हैं काफी इंपॉर्टन चीज है ये तो ठोस के बारे में हम देखें हैं तो ठोस की जो है वो मुक्षताय आपर हमने अभी दो अवस्थाय पढ़नी है तो कौन-कौन सी अवस्थाय पढ़नी है तो देख लेते हम ठोस और इसकी जो दो अवस्थाय है वो है पहला क्रिश्टली ये और दूसरा है अक्रिश्टली ये अब देखिए कुछ तो हम सब्दों सही समझ सकते हैं है के नहीं क्रिश्टली ये बुला इन्हों ने और अक्रिश्टली ये बुला ये दो प्रकार हैं किसके ठोस के जो ठोस के वस्थाय हम पढ़ रहे हैं अभी उसके दो प्रकार है अब वर्ड से समझ में आ रहा है कि भाई क्रिश्टली ये और अक्रिश्टली ये वो ऐसे कड़ हैं जिनकी आक्रती जो है वो निस्चित ना हो है ना अब कैसे निस्चित ना हो तो पहले थोड़ा सा अपने इसकी definition देख लेते हैं फिर उसके बाद आंगे बात करेंगे इनके बारे में तो अब crystal मतलब मैंने आपको बताया कि यह चीजें जो है यह crystal है और यह चीजें crystal नहीं है तो definition के अदि हम बात करते हैं तो crystal होते हैं हमने ठोस में देखा कि अभी अभी कल जो है वो जम्य हुए है अब जब crystal हो की बात होगी तो crystal हो मतलब यही जो अभी अभी काण है यानी कि अनू परमाणू और आयन यह निस्चित आकार में हो किसमे हो निस्चित आकार में हो ठीक है तो लिख लेते हैं आपन इसको अभी अभी काण निस्चित आकार में हो ठीक है इसके एक्जामपल भी देख लेते हैं हम तो एक्जामपल में मैंने बताया आपको शक्कर और कुछ ले लेते हैं एनेशियल, केसीयल, सीउ एसो फोर यह सारे जो है वो क्रिस्टल फॉर्म में मौझूद होते हैं तो भाई हमने देखा कि क्रिस्टलिय जो है वो अभी ऐसा है कि इसमें अभी अभी काण जो है वो निस्चित आकरती में होते हैं तो यदी क्रिस्टलि में निश्चित आकरती में है तो फिर अक्रिष्टिय में कैसे होंगे बिल्कुल ऑपोजट जाना है हमको क्रिष्टलिय से ऑपोजट अक्रिष्टलिय होगा यानि कि मतलब यहां पर निश्चित है तो यहां पर फिर वो निश्चित आकरती में नहीं होंगे अब कैसे नहीं हो आकार मैं हो मतलब उनकी आकार आकरती कुछ निश्यत ना हो अब इसके एक्जामपल्स में हम देखें तो काच प्लास्टिक ये कुछ एक्जामपल है जिनको हम समझ सकते हैं अभी मैं आपको बता देता हूँ अब देखें, हम समझें कैसे इसको अभी अभी कण निश्यत आकार मतलब क्या होता है आप एक मिस्री लीजिए मिस्री समझते न अब मिस्री को जब आप तोड़ेंगे या उसके छोटे छोटे कणा आप करते जाएं तो आप देखेंगे कि जो सन रचना उसकी पहले थी या देखेंगे कि मिस्री के आकार में रहने पर जो सन रचना थी वही सन रचना उसके उस छोटे से कण में भी मुझूद है जो कि हमने तोड़ने के बाद बनाया है तो इसलिए यहाँ पर इनका निश्चेताकार होता है ऐसे ही NACL मतलब आपको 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 नमाक होता है KCL, Potassium Broride, Copper Sulfid सब इनमें भी यही सन रचना होती है अब बात करते हैं हम आकरश्टे लिए कि तो काच है, प्लास्टिक है इनके साथ ऐसा नहीं है जब इनको तोड़ा जाता है जब इनको ब्रेक हिया जाता है तो इनके साथ यह प्रोब्लम है कि इनकी जो आकरती है इनके जो कड़ों की जो आकरती है वो निश्यत नहीं रहती है है ना कैसे निश्चत में रहते हैं माल लीज़े का च का च के च्छोटी से कंखाकार जो है नहीं होती है इस वजए से यह अ क्रिस्टलिय है अब इनकी थोड़ी हम गुन्हों की बात कर लेते हैं crystal और crystal ये की मैं आपको crystal ये के गुण बताते जाऊंगा और आपको crystal ये जो है वो उसका opposite करके समझ लेना है बिल्कुल simple है आंगे बढ़ते हैं तो देखिए पहला गुण जो है इसका तो crystal ये में जो है वो निश्चित ज्यामिती होती है निश्चित आकृती ज्यामिती हम सब जानते हैं तो पहला मैंने लिखा निश्चित ज्यामिती या आकृती आप बोल सकते हैं तो यदि यहाँ पर निश्चित होती है यहाँ पर डेफिनेट्ली या निश्चित होगी पिर second देख लेता है तो second जो है कि कि निस्चित बल उपस्तित होता है ठीक है होता है तो अच्छी बात है कैने का मतलब है कि स्टिक्राइद थोश हैं उएट हर छोटे-छोटे कंकी बीच में निस्चित बल लगा था है एशे क्यों हैं उनके बांदे यह अडिके बेसं तो जो अनिस्चित आकरतीं में powdered हड़ी रहते लेकिन अक्रिष्ट्र फोसों के साथ रही है यहाँ पर जो बन हो निशित यहाँ नहीं होता हो सकता है कि दो चार कुछ द्याइसे पसनी के बीच में जे असमय जो थोड़ागों तोड़ा सा कम हो थोड़ा सा ज्जादा होते हैं वो निस्चित होते हैं ठीक है गलनांक निस्चित अब बाई गलनांक निस्चित होते हैं ठीक है होते होंगे प्रैक्टिकल तो किया नहीं हमने बट देखें किसको समझते हैं कैसे जब अपन ने बात की कि यहाँ पर जो बल है कणों के बीच में वो निस्चेत है करेक्ट है ना तो अब यदि मैं उन बलों जो कण है उनकी बीच में बल लगा हुआ है अब उन कणों को मैं ब्रेक करना जा रहा हूं जब मैं उन कड़ों को तोड़ूंगा जब उनकी बीच में जो लगा हुआ बल है उसको अलग करूंगा तभी वो जो है ठोस से द्रवस्था में कनवर्ट होंगे अब क्यूंकि हर कड़ों के बीच में एक सा बल लगा हुआ है तो हर कड़ों को तोड़ने के लिए जो गलनांक होगा वो निश्चेत होगा क्योंकि बल भी एक सा है सारे कड़ों के बीच में लेकिन आखरिच्टलिय में हमने जैसे अब भी बताया कि हर कड़ के बीच में जरूरी नहीं है कि एक सा बल लगा हो कहीं कम होगा कहीं जादा होगा मतलब अनिस्चित होगा तो इसलिए जो गल्लांग भी होगा वो निस्चित होना जरूरी नहीं है गल्लांग भी कम जादा हो सकता है तो ये था तीसरा अब अपना जाते हैं चौथे गुण की तरफ तो चौथा गुण ये कहता है कि भाई ये विसम दैसिक होते हैं क्या होते हैं ये विसम दैसिक होते हैं अब विसम दैसिक क्या होता है ये नए नए वर्ड जो है ये प्रॉब्लम क्रिएट कर देते हैं यदि हम इनको ना समझे तो तो विसम दैसिक का मतलब क्या है अब विसम्दैसिक चीजों के बारे में हम समझने के लिए पहले तो इनשके बहुत्एग गोणों को समझना पड़ेगा कि जो क्रिस्टलीट व circles है जो जो उसकी बहुत्त गोणों को देखते हैं या चुम्बिकी गुण प्रवाहित करता हूँ है ना या कहना चीए मैं गर्मी या ताप जो है प्रवाहित करता हूँ तो वो जो ताप है या वो जो धारा है या वो जो चुम्बिकी जो छेत्र है या रिखाएं हैं वो अलग-अलग दिसाओं में बहने लगती हैं समझ रहें आप तो आप क्योंकि अलग-अलग दिसाओं में बह रही हैं इसलिए इन्हें हम कहते हैं ये विसमदैसिक हैं लेकिन अक्रिष्टली ठोसों के साथ ऐसा नहीं है जब भी मैं धारा प्रवायत करता हूँ या ताप प्रवायत करता हूँ या चुम्बिखी बल रेखाय प्रवायत करता हूँ तो ये जो चीज़ें हैं ये एक समान दिसा में गती करती हैं तो इसलिए इन्हें हम कहते हैं ये संदैसिक है और ये विसंदैसिक है तो इतना आपको clear हो गया होगा तो ये थे crystal-y और crystal-y ठोस अब हम आगे बढ़ते हैं तो ये था crystal-y और crystal-y ठोस आसा करता हूँ आप लोगों को समझ में आगया होगा अब हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं अब हम ये देखते हैं कि अब ये जो ठोस है crystal-y ठोस या crystal-y ठोस जो है इनके और छोटे-छोटे चीज़ों के बारे में हम समझते हैं तो सबसे पहले हम देखें एक वर्ड आप लोगों ने सुना हो या ना सुना हो crystal जालक अब बहुत छोटे-छोटे से हिस्से हैं अभी-अभी कण है unit cell जिनको हम बोलते हैं यदि हम उनको जमा देते हैं तो उनकी पूरी संडशना बन जाती है अब वो संडशना क्या कहलाती है एक crystal जालक कहलाती है लेकिन वही जो छोटे-छोटे अभी-अभी कण है यदि है चोटे-छोटे cells है वो क्या कहलाती है जिससे मिलकर ये crystal जालक बन रहा है तो ये कहलाते है एकक cell क्या कहलाते है ये एकक cell थोड़ा सा इसको हम एक diagram की मदश से समझते है कि माल लीजी एक crystal है अब crystal का अकार कैसा बना ले हम मैंने इसे एक घं के अकार का बना लेता हूँ फिर उसके बाद आपको समझा देता हूँ कि भई कैसे क्या है crystal जालक और क्या है एक अक्सेल ये लीजी मैंने crystal की संदशना बनाई अब ये एक बड़ा सा crystal है अब ये जो crystal है ये बहुत छोटे-छोटे crystal से मिलकर बना होगा निश्चित सी बात है जैसे मैं आपको पहले समझा रहा था कि एक mystery है mystery जो है वो छोटे-छोटे कणों से मिलकर बनी है जब आपन उसको तोड़ते हैं तो जो कण है वो विखर जाते हैं और फिर से अपने निश्चित आकरती में जम जाते हैं तो ऐसे ही ये हमने एक crystal लिया जिसमें बहुत सारे छोटे-छोटे ये आपको जो कण है वो नजर आ रहा है हैना ये कण भी जो है ये इसी आकार में होंगे जिस कण में हमने ये जो है वो घन बनाया हुआ है ठीक है तो ये ये जो छोटा सा ही हिस्सा दिख रहा है इसे हम क्या गोलते हैं एकक सेल और ये एकक सेल जब यूनाइट होते हैं जब में जाते हैं तो ये क्या बनाते हैं crystal जालक का निर्माल करते हैं थोड़ा सा हम definition wise यह दी देखते हैं crystal जालक और एक अकसल को तो definition wise भी थोड़ा सा समझने इसको यह तो अपन ने समझने की चीज़ थी तो हमने इसको समझ लिया definition क्या बनेगी इसकी definition देख लेते हैं तो त्रिवम आकास में त्रिवम आकास त्रिवम आकास मतलब क्या मतलब 3D रूप में है न तो त्रिवम आकास में किसी crystal के एक अको की नियमित विवस्था को किसी crystal के एकको की नियमित विवस्था को crystal जालक कहते हैं समझ गया होंगे आप मैंने पहले ही आपको डायगराम से समझा दिया है तो यह है crystal जालक की त्रिवम आकास में मतलब की 3D हमें एक डायगराम ले रहे है जैसे कि मैंने आपको भन का एक्जाम्पल बताया है अब देखिए यहाँ पर वर्ड आया एकक तो एकक को देख लेते हैं एकक सेल यह इसी को लिखा जाता है एकाई सेल अब एकक सेल एकाई सेल के बारे में देखें थोड़ा सब्सकों डेफिनिशन वाइस समझ लेते हैं यह जो सुक्षितम संरचना होगी कौन सी सुक्षितम संरचना ऐसी सुक्षितम संरचना जो कि क्रिस्टल जालक को बना रही है तो अपन डेफिनिशन क्या लिखें कि किसी क्रिस्टल जालक का निर्मान करने वाली सुच में तम सन रचना क्या कहलाती है एकक सेल कहलाती है बात समझ में आ गई होगी आप लोगों को क्रिश्टल जालक क्या है कि बहुत सारे हमने एकक सेल लिए और उनकी जो विवस्था जो बनी उनके संग्रेत होने के बाद जमने के बाद तो वो क्रिश्टल जालक हुई अब जब एकक सेल देखते हैं तो बिल्कुल उसके उल्टा पहुँच चले आए कि किसी क्रिश्टल जालक का निर्माल करने वाली सूच में तम संग्रचना क्या कहलाती है एकक सेल कहलाती है बिल्कुल सिंपल है सिंपल से वर्ड्स में आपन इसको समझ सकते हैं अब देखिए कुछ एकक सेलों की वेवस्था के बारे में आपन बात कर लें तो हम थोड़े से इंपॉर्टन टॉपिक्स को लेके आंगे बढ़ रहे हैं कि एकक सेल जो है उनकी संग्रचना है और भी है लेकिन हम अभी जो मुख्य जो है जो अधिकतर हमारी यूस की है जो हमें पढ़ना चाहिए उनके वारे में बात कर लेते हैं तो एकक सेल में हम देखेंगे घनी एकक सेल अब घनी एकक सेल में आप समझ रहे हैं कि यहाँ पर मेन वर्ड जो छुपा हुआ है वो क्या है घन घनी एकक सेल की जो हम बात करते हैं यहाँ पर ध्यान हमारा कहा जाना चींछिते गंद में ठीक है न तो एक गंद बना लेते हैं फिर मैं आपको सारी शुक्त प्रकार हैं उंके बारे में समझिआ देता हम। सबसे पहले मैंने गंद मना लिया... अब घनी एकक सेल के तीन प्रकार कौन-कौन से प्रकार है तो यह है घनी एकक सेल के प्रकार सरल घनी ए सेल अन्ता केंद्रित घनी ए सेल फलक केंद्रित घनी ए सेल अब हम पहले बात कर लें वही सरल घनी ए सेल की तो सरल घनी ए सेल का मतलब यह हुआ कि ये जो घन हमें देख रहा है इसके ये जो है इसको बनूलते हैं वर्टेक्स कोने जिसको है न तो सरल घनी सेल में जो परमाणू की व्यवस्था होती है वो इसके कोनों में होती है ये जो कोने आपको देख रहे है है न तो ये क्या बना रहा है इत्रों है सरल गनीन इкив यानिक्ट परमानु जो होगा वह कहां परस्य थोगा एक घन के जो कोने वने हुए मैं व credit वह वहां पर अभ werd हम करते हैं यह आप esses लेकिन उसके अलावांवा उसके अलावा उसके इसके बारे कर लिएहें तो अंता केंद्रित में ये तो ठीक है, वडेक्स तो ठीक है, कोने ठीक है, लेकिन उसके अलावा, उसके अलावा ये जो परवानों इस्थित होता है ये इसके केंद्र पर भी इस्थित होता है कहां पर भी इस्थित होता है? केंदर पर भी स्थिप होता है करेक्ट है अब बिलकुल सिंपल सिंपल सी चीज़े हैं बहुत कोई टफ नहीं है कि सरल घनिये सेल क्या होता है अन्ता है केंदरित घनिये सेल क्या होता है तो बिलकुल सिंपल है कि सरल घनिये सेल का मतलब है कि ये जो कौने बने हुए है ओर डेक्स बने हुए है वहाँ पर परमाणवों का व्यवस्थित होना अब जब अंतािकेंद्रित की बात करते हैं तो ठीक है कोने ठीक है इसके अलाबा और कहा पर होगा कैंद्र पर होगा यानि कैंद्र मतलब ये पूरे के पूरे घं का जो केंद्र होगा वहाँ परमाण हुए इस्तित होगा तो ये क्या होगा एक अंताय केंद्रित घनी सेल अब हम बात करते हैं फलक केंद्रित अब फलक केंद्रित में तो फलक तो समझ गए होगे आपके फलक क्या होती है एक घं के कितनी फलके हैं, अब गिन सकते हैं, पहली ये देख रहे हैं, दूसरी उसके सामने है, तीसरी ये है, चौती इसके सामने है, पाच भी ये है, छट भी इसके सामने है, मतलब फलकें कितनी है, छे, तो इन छे की छे फलकों पर जो है वो परमाणू इस्ते होंगे, क्य बात करते हैं सेकेंड आजाते हैं अंताय केंडरीत के तरफ तो अंताय केंडरीत के तरफ, मतलब है कि इस घंका जो केंद्र है मतलब यहां हम कहीं मालने थे हैं कि यह केंद्र होगा उसका तो वहां पर देख और परमाणों इस्थित है इनके अलावा तो वह कौन सा होगा अंता केंद्रित अब चले अंता केंद्रित हो गया फलक केंद्रित की बात करते हैं तो फलक कें यह कहलाता है यह कहलाता है फलक केंद्रित घनी सेल अब इसके आगे इसमें और क्या चीज़ें हो सकती है इसमें और कौन से छोटी-छोटी जो टर्म से वो यूज होंगी इसके बारे में हम अगली वीडियों बात करेंगे फिरहाल आप इतना देखिए इतना समझ यह यदि इ लाइक कीजिए सेर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए धन्यवाद जहिंद बंदेवातरम